गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हमेशा कहता हूं, कर दिखा कुछ ऐसा कि दुनिया बनना चाहे तुम जैसा। दोस्तों, आज अपने podcast Story for Business की शुरुआत हरिवंश राय बच्चन जी की पावरफुल और खूबसूरत लाइन से करूंगा। बहुत इंस्पायरिंग है, आपके भी काम आएगी। हारना तब जरूरी होता है जब लड़ाई अपनों से हो, और जब अपने आप से लड़ाई हो तो जीतना जरूरी होता है। दोस्तों, हम कोशिश भी ना करें ये गलत बात है। आज हम बात करेंगे नेवर गिव अप। नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं अनुज महाजन, आपका दोस्त। Story for Business podcast में आप सभी का स्वागत है। आज का दिन हमारी टीम के लिए खास है क्योंकि आज हम अपने 150th एपिसोड का जश्न मना रहे हैं। 4 साल पिछले हमने ये सफ़र को बिना रुके मुकाम तक पहुंचाया है। ये सोचकर प्राउड फील होता है और विनम्र भी महसूस करते हैं दोस्तों। लेकिन दोस्तों, रुकने का वक्त नहीं है। आज हम एक नए लक्ष्य बना रहे हैं, न्यू टारगेट, नेक्स्ट टारगेट, 500 एपिसोड्स। और इस सफ़र में आप सभी का साथ हमें चाहिए। आज मैं आपके साथ एक टीचर की कहानी शेयर करना चाहता हूं जो हमें मुश्किलों और परिस्थिति में कैसे रिएक्ट करना है ये सिखाती है। इसका असर ना सिर्फ हम पर बल्कि आसपास के लोगों पर भी पड़ता है। जरा सोचिए, अगर आपको गाजर, अंडा या कॉफ़ी के बीच से अपने आप की तुलना करनी हो तो आप क्या चुनेंगे और क्यों? शायद आप ये सोच रहे हैं कि ये कैसा सवाल है, लाइफ लेसन और ये खाने पीने का सामान। लेकिन यकीन मानिए दोस्तों, इस कहानी को सुनने के बाद आपका सवाल शायद बदल जाए। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। आज का टाइटल है Badlav Ki Taqaat. ये कहानी है Carrot, Egg और Coffee Bean की। एंड तक बने रहें, लाइक, शेयर और अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। एक बार एक टीचर, यहाँ हम उसका नाम नेहा बुला लेते हैं, जो अपनी ज़िंदगी की चुनौतियों से जूझ रही थी। नेहा का मानना था कि उसकी प्रॉब्लम्स एक के बाद एक लाइफ में आ रही है और इसका असर बच्चों पर भी पड़ रहा है। नेहा को लगता था ज़िंदगी में हालात उसके लिए बहुत मुश्किल हैं। उसे समझ नहीं आ रहा था कि कैसे आगे बढ़े और हार मान लेना चाहती थी। वो रोज के झगड़ों से, समस्याओं से थक गई थी। उसको लग रहा था कि समस्या का कोई हल नहीं है।
एक के बाद एक दूसरी समस्या सामने आती जा रही है। वो बहुत परेशान थी। दोस्तों की सलाह पर कुछ दिन के लिए उसने ब्रेक लिया और घर पर छुट्टी के लिए चली गई। माँ ने उसको देखा और समझ गई कि उनकी बच्ची नेहा बहुत परेशान है। माँ ने नेहा को पास बिठाकर पूछा कि बेटा तुम क्या हो, गाजर, अंडा, यही कॉफ़ी बीन? नेहा को समझ नहीं आ रहा था ये मेरी माँ मुझसे कैसे सवाल पूछ रही है और इसका मेरी प्रॉब्लम से क्या कनेक्शन। माँ नेहा का हाथ पकड़ती है और अपनी बात को समझाने के लिए उसे किचन में लेकर जाती है। तीन बड़े बर्तन लिए माँ ने और उसमें एक में गाजर, एक में कॉफ़ी बीन्स और एक में अंडे के बीच अंडे को रख दिया और गैस को ऑन कर दिया। पानी डाला और गैस को ऑन कर दिया। थोड़ी देर बाद पानी उबलने लगा और कुछ देर बाद बर्तनों को नीचे उतारा और तीनों को एक लाइन में रख दिया। माँ ने नेहा की तरफ इशारा किया और दोबारा पूछा, अब देखो और बताओ बेटा। नेहा उठी, बर्तनों के पास गई और उसने देखा गाजर जो पहले सख्त थी नरम पड़ गई है, अंडा जो पहले नाजुक था अंदर से सख्त हो जाता है, लेकिन कॉफ़ी का बीन उबलते पानी में अपनी खुशबू और स्वाद छोड़कर पानी को ही बदल देता है। नेहा ने स्मेल की और मुस्कुराई। उसके चेहरे पर एक चमक आ गई। नेहा ने अपनी मां से लाइफ का सबक सीख लिया था। टीचर थी इसलिए इस बात को जल्दी समझ गई। उसे अपनी परेशानियों का एक निपटने का एक नया नजरिया मिला। इन तीनों चीजों ने एक ही हालत में सामना किया, उबलता पानी पर हार एक के बाद एक अलग तरीके से रिएक्ट किया हर एक ने। गाजर मजबूत थी लेकिन पानी में जाने के बाद कमजोर पड़ गई। अंडे का छिलका पतला था पर अंदर का हिस्सा पानी में जाने के बाद सख्त हो जाता है। और कॉफ़ी के बीज अलग थे, उन्होंने पानी को ही बदल दिया और उसे मीठा, सुगंधित और स्वादिष्ट बना दिया, टेस्ट डाल दिया। जिंदगी की मुश्किलें जैसे उबलता पानी और हमारी ताकत को परखती हैं। दोस्तों, खुद को पूछो, जब जिंदगी मुश्किल हो जाती है तो क्या तुम टूट जाते हो, सख्त हो जाते हो या फिर उठ खड़े होते हो? अपने अंदर के कॉफ़ी के बीज को अपनाओ, चैलेंजेस को ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज में बदलो और मुश्किल के बावजूद दुनिया पर एक पॉजिटिव इंपैक्ट छोड़ो। याद रखें दोस्तों, जिंदगी में मुश्किल से कैसे निपटना है ये हमारे हाथ में है। कुछ टिप्स जाते जाते जरूर शेयर करूंगा आपके साथ अपने कोचिंग विजडम के साथ। Number one, never give up, हिम्मत ना हारें। मुश्किलें आए तो घबराएं नहीं, बल्कि उनका डट कर सामना करें। Number two, change yourself, बदलें खुद को। मुश्किलें आपको बदल सकती हैं, लेकिन आप ये तय कर सकते हैं कि कैसे बदलना है, अच्छी तरफ स्वॉट एनालिसिस नंबर थ्री, अपनी कमजोरियों और ताकत को पहचानें। हर किसी में कोई ना कोई खूबी होती है, बस इन खूबियों को पहचानें और मुश्किलों से लड़ने में उनका इस्तेमाल करें। नंबर फोर, सीक हेल्प, मदद मांगे और इसमें हिचकिचाई ना, चाहे अपने पड़ोसी से, दोस्त से, रिश्तेदार से। नंबर पाँच, पॉजिटिव रहें। मुश्किल वक्त में सकारात्मक सोच रखें। पॉजिटिविटी आपको आगे बढ़ने में हिम्मत देगी। नंबर छः, सेल्फ केयर, खुद का ख्याल रखें। अच्छी नींद लें, बैलेंस डाइट और रेगुलर एक्सरसाइज। स्वस्थ शरीर और दिमाग मुश्किलों से लड़ने में आपकी मदद देगा। याद रखें, आप इस उसमें अकेले नहीं हैं। मुश्किलें ज़िंदगी का हिस्सा हैं दोस्तों, लेकिन हम उनसे कैसे निपटते हैं, कैसे रिएक्ट करते हैं, यह हमारे हाथ में है। गाजर की तरह टूटने के बजाय या अंडे की तरह सख्त होने के बजाय कॉफ़ी के बीज की तरह बनिए। मुश्किल को एक खुशबू में बदल दीजिए। और आपको ये podcast दोस्तों मानता हूँ अच्छा लगा होगा, तो इसे अपने दोस्तों और परिवार के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में कहानियों की ताकत से बदलाव लाना चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहें, जुड़े रहें। StoryforBusiness यूं ही आप तक आता रहेगा। सुनते रहिए, सुनाते रहिए और अपनी ज़िंदगी को एक नई कहानी में बनिए बनाइए। हमारे अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ और एक नई सीख के साथ। तब तक खुश रहिए, मजबूत रहिए और कॉफ़ी के बीज की तरह हर मुश्किल को एक नए अवसर में बदल दीजिए। Wish you wealth.